ना आटे न चीनी का अब काल हो, हर एक मार्केट में खरा माल हो। न जलसे न धरने न हड़ताल हो, ये न गंदी सियासत का जंजाल हो। वतन की फ़ज़ा का ये आहवाल हो, कोरोना जहन्नम को इरसाल हो। मुबारक मुबारक नया साल हो।
वाह वाह जी, आप ने सुना, मुझे तारुफ़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बहरहाल प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैं हूँ Rasheed Safi, आप देख रहे हैं प्रोग्राम satwaan Din। और नाजरीन, आपने आगाज़ ही में Sarfraz Shahid साहब का शाहकार शायरी से हमने आगाज़ किया और नए साल का तोहफ़ा हमारी तरफ से Oxygen देखने वालों के लिए खुसूसी तोहफ़ा। तो Sarfraz Shahid साहब तो वैसे भी किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। आप शायर हैं, अदीब है, आप तैंतीस से ज़्यादा कुतुब लिख चुके हैं, आप कालम निगार भी है, सदारती तमग़ा हुस्न कारकर्दगी हासिल कर चुके हैं, मुतअद्दिद और भी अवार्ड इनके नाम है। और सबसे बड़ी बात जो इनको हमेशा से मिलती रही है, अवाम की मोहब्बत है, हमेशा इनके साथ है। और आजकल आपको इल्म है कि कोरोना का ज़माना है, एक वबाई वक्त है, ज़माना है, इसमें इन जैसे शख्सियात की इन मौजूदगी हमारे लिए किसी रहमत से कम नहीं है। आज इस खुसूसी सेगमेंट में satwaan Din के हमने ज़हमत दी है Sarfraz Shahid साहब की, तो मैं वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता, चाहता हूँ कि उनसे ज़्यादा से ज़्यादा गुफ्तगू करें और वो आपके चेहरों पे मुस्कुराहटें बखेरने में मदद करे। तो मैं बाकायदा प्रोग्राम का आगाज़ करता हूँ। बहुत शुक्रिया Sarfraz Shahid साहब, आपने आगाज़ ही में बहुत ही अच्छा कलाम हमें पेश किया, हमें सुनाया।
जी।
इसका शान नज़ूल पहले आपसे जानना चाहेंगे।
ये शान नज़ूल कल ही हुआ जब आपसे बात हुई टेलीफोन पर कि आप नए साल के सिलसिले में प्रोग्राम कर रहे हैं, तो वो बस वारदात शेरी मुझ पे नाज़िल हो गई, तो मैंने ये शेर कह दिए।
माशाअल्लाह, आपकी इस किस्म की वारदातें तो आज हम जी भर के आपसे सुनेंगे और महज़ूज़ होंगे उससे। उससे पहले हम चाहेंगे कि हमारे देखने वालों को आप अपनी ज़िंदगी के बारे में कुछ बताएं। आप कहाँ से ताल्लुक़ है आपका, बहुत सारे लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी हम थोड़े से अपने जहनों को रिफ़्रेश करने के लिए आपकी इब्तिदाई ज़िंदगी के बारे में आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए जी, मेरा ताल्लुक तो अब इस्लामाबाद से है, इस्लामाबादी ही मैं, शहर इक़्तिदार है या <laughs> मैं क्या कहूँ कि लेकिन आ, मेरी पैदाइश हुई थी गोजरांवाला में।
जी, शहर इक़्तिदार ही में बसेरा है।
आ, मेरे वालिद पंजाब गवर्नमेंट के एक महकमे में थे, तो उन दिनों वहीं उनकी पोस्टिंग थी, तो वो वहाँ मेरी पैदाइश हुई। उसके बाद वो इब्तदाई तालीम मैंने जो हासिल की तीन चार साल, वो अमेरिकन मिशन स्कूल कसूर में हुआ, क्योंकि मेरे वालिद ट्रांसफ़र होके वहाँ चले गए थे। वहाँ मैंने तकरीबन चौथी पाँचवीं जमात तक तालीम हासिल की और इसके बाद फिर वो रावलपिंडी ट्रांसफ़र हो गई हमारी, तो वहाँ आके डैनीज़ हाई स्कूल में हम दाखिल हुए। मैट्रिक वहाँ से किया और फिर गवर्नमेंट कॉलेज रावलपिंडी से बीएससी किया और एमएससी मैंने पेशावर यूनिवर्सिटी से किया।
अच्छा, पेशावर यूनिवर्सिटी में भी आपको इल्म हासिल करने का मौका मिला।
जी जी हाँ बिल्कुल। और मुझे वो यूनिवर्सिटी बहुत पसंद आई, उसकी तामीर, उसकी बिल्डिंग, उसके लॉन। तो सच्ची बात यह है मुझे और भी कहीं दाखिला मिल गया था, लेकिन I preferred to join Peshawar University.
Peshawar.
तो ये तो तालीम थी मेरी। लेकिन जब मैंने एमएससी किया तो उसी वक्त पब्लिक सर्विस कमीशन की ये पोस्टें महकमा मौसमियात की अनाउंस हुई, तो मैं उसमें सिलेक्ट होके महकमा मौसमियात को मैंने एज असिस्टेंट मेट्रोलॉजिस्ट।
अमली ज़िंदगी का आपने आगाज़ महकमा मौसमियात से किया, उस पर भी आपसे सुनेंगे, लेकिन पेशावर का ज़माना थोड़ा सा हम डिस्क्राइब अगर आप कर दें हमारे लिए, वो कौन सा ज़माना था, कौन सी दहाई थी, उस वक्त पेशावर यूनिवर्सिटी से वाबस्ता और पेशावर की तालीमी दरसगाह से बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात निकली है।
जी
आपका आमना सामना वहाँ पे पेशावर यूनिवर्सिटी में किसी से हुआ, आप उसकी थोड़ी सी यादें अगर हमारे साथ शेयर कर लें।
जी हाँ जी हाँ देखिए मैं पेशावर यूनिवर्सिटी में रहा हूँ सिक्सटी टू से सिक्सटी फोर तक, बल्कि सिक्सटी फाइव तक समझ लीजिए। उस ज़माने में पेशावर यूनिवर्सिटी के हवाले से अहमद फराज वहाँ उस वक़्त लेक्चरर थे इस्लामिया कॉलेज में, और एक और शख्सियत थी मिर्ज़ा महमूद सरहदी, बहुत बड़े मज़ाह निगार थे।
इस्लामिया कॉलेज में। जी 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 जी, बहुत बड़े मज़ाह निगार। जी जी
और ये उनका यूनिवर्सिटी से ये ताल्लुक़ था कि ये वहाँ फंक्शंस वगैरह में अक्सर आते थे और वहीं इनसे मेरी मुलाकात भी हुई। इसके अलावा वो पश्तो डिपार्टमेंट के चेयरमैन थे परेशान खटक साहब, उन उन जी बड़े दानिश्वर, और उनसे मेरी मुलाकात एक डेढ़ और बाद में जब वो चेयरमैन एकेडमी ऑफ लेटर्स हुए तो उन्होंने मेरी किताब उर्दू मज़ाहिया शायरी बतौर रेफरेंस बुक शाया की।
जी जी, बहुत बड़े दानिश्वर, बहुत बड़े कायद शनास। जी, वो वो किताब जो है बहुत ही नायाब किताब है जो मज़ाहिया शायरी के हवाले से पूरे एक इंसाइक्लोपीडिया की हैसियत उसने इख्तियार कर ली, उस पर भी बात करेंगे।
जी।
लेकिन चाहूँगा कि आपने ये अमली ज़िंदगी में जब आप आए महकमा मौसमियात को आपने ज्वाइन किया, ये तंज़ मज़ाह एक सरकारी मुलाजिम के लिए, वैसे भी किसी भी शायर के लिए आ, इन हालात में जो हमारी सोसाइटी की जो हालत है उसमें तंज़ मज़ाह करना कोई आसान बात नहीं है। फिर एक सरकारी मुलाजिम होते हुए आपने बहुत शाहकार तसानीफ़ भी लिखी और आपने शायरी में भी कमाल दिखाया, कैसे मुमकिन हुआ?
साफ़ी साहब, बात यह है कि अगर बात सलीके से कही जाए, यानी अगर गुनाह सलीके से हो, गुनाह नहीं।
वाह।
तो मैंने तो बहुत पहले से शायरी शुरू कर दी थी, अल्लाह ताला ने मुझे ये नेमत अता की थी। तो मैं बचपन में जब ये कसूर में स्कूल में पढ़ता था तो जी ग्यारह साल की उम्र थी मेरी और मैं चौथी जमात में था शायद।
गालिबन ग्यारह साल की उम्र में आपने पहला शेर।
तो वो मैंने पहला मुकम्मल शेर कहा। मैं टूटे फूटे मिसरे तो लिखता ही था, लेकिन वो मैं मैंने जो पहला मुकम्मल शेर लिखा वो हमारी क्लास टीचर थी उसके <laughs> बारे में था।
वाह वाह।
तो वो ऐसा था कि वो बहुत ही अच्छी खातून थी, बड़ी खुश अदा, खुश लिबास और खुश मिजाज थी। तो रोज़ाना नए नए कपड़े पहन के वो आती थी। तो मैंने एक कापी में मैं लिखता होता था शेर, मैंने उसमें शेर लिख दिया कि कभी साड़ी पहनती है, कभी लहंगा पहनती है, कभी साड़ी पहनती है, कभी लहंगा पहनती है, ये जो कपड़ा पहनती है बड़ा महंगा पहनती है।
कभी साड़ी पे कभी लहंगा पहनती है। वाह वाह।
अच्छा, वो मेरे क्लास फेलो जी शेर कहा।
वाह। ये आप ग्यारह साल उम्र में ये शेर कह रहे हैं,
और मेरा जो रूममेट क्लासमेट था साथ, उसने मैडम से कह दिया कि जी ये आपके बारे में शिकायत कर दिया।
शिकायत लग गई।
उसने कहा क्या दिखाओ मुझे, मैंने शेर दिखा दिया। उसने पढ़कर मुझे थपकी दी, कहने लगी कि बेटा आप तो बड़े बाज़ौक हैं।
अच्छा, कमाल लिखते हैं।
और चूँकि मैं अच्छे स्टूडेंट्स में था, पढ़ाई में भी ठीक था, तो मुझे ये पहली जो हौसला अफजाई मिली वो इस खातून टीचर से मिली।
और फिर ये वारदातें आपकी शुरू हो गई।
वारदातें चलती गई जी। फिर मैंने नज़में लिखी और उस ज़माने में जो बच्चों के रिसाले आते थे, तालीम व तरबियत, खिलौना, बच्चों की दुनिया, इस तरह करके तकरीबन सभी रसालों में मैं छपता रहा।
बचपन और लड़कपन में बहुत सारे शुरा तो बहुत कुछ कह जाते हैं। अमूमन हमने देखा कि कोई हादसा हो जाता है उनसे, कोई उनकी जज्बाती वाबस्तगी किसी एक ख़ास वाक़े से हो जाती है और वो अमूमन जो रोमानवी शायरी है, हमने बहुत शुरा से वही सुना कि इस किस्म का कोई हादसा उनके साथ पेश आया और उसके बाद उनकी शायरी का सिलसिला चल पड़ा। तंज़ मज़ाह बज़ाहिर तो सुनने वालों को एक बहुत लतीफ़ और शफीक सी चीज़ मालूम होती है, लेकिन ज़ाहिर है ये इसकी आमद और इसकी तख्लीक बहुत मुश्किल काम है। ग्यारह साल की उम्र में आपने तंज़ मज़ाह ही से आगाज़ किया, ये कैसा कैसे मुमकिन हुआ?
आगाज़ किया।
थोड़ा सा पस मंज़र बता देंगे।
ये मैं आपको बताऊं जी कि मैं इसकी कोई वजह नहीं बयान कर सकता। ये जो कुछ था वो वो अल्लाह ताला की तरफ से मेरे हर्फ में एक बरकत पड़ती रही, मैं लिखता रहा और बहुत सी चीज़ें मेरी छपी उन दिनों जो रिसाले थे मैंने जिनके नाम लिए। और पहली मेरी नज़्म एक रिसाला था गुंचा बिजनौर से निकलता था, तो उसमें छपी थी उन्नीस सौ तिरपन में।
अच्छा,
तो आप देखिए कि कितना अरसा हो गया मुझे शायरी करते, जब से मैं शेर कह रहा हूँ और आज तक अल्लाह के फ़ज़ल से आज भी मैं एक कता रोज़ कहता हूँ जो एक उर्दू अखबार में छपता।
ग्यारह साल से सिलसिला शुरू है और अस्सी साल तक ये सिलसिला ये जारी है, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह।
शुरू तक जारी है। और ये मैं समझता हूँ कि ये इसमें मेरा कोई कमाल नहीं, बस आते हैं गैब से ये मज़ामी ख़याल में।
अच्छा, ये मैं जिस तरफ आपको लेके जाना चाह रहा था, आप मेरे ख़्याल में आप शऊरी तौर पे उससे बचने की कोशिश कर रहे हैं।
जी नहीं
आपके साथ कोई इस तरह लड़कपन में अमूमन स्कूल और उसके बाद कॉलेज और फिर यूनिवर्सिटी के ज़माने में शुरा के साथ तो अक्सर ही हादसे होते हैं, आम लोगों के साथ भी हो जाते। इश्क और मोहब्बत की कोई कहानी आपको समझ नहीं आई?
नहीं, वो असल में ज़रूर यानी ऐसी चीज़ें आती हैं ज़िंदगी में। और यूनिवर्सिटी के ज़माने में आ, मैंने एक नज़्म लिखी थी आ, किसी ख़ातून से मुतास्सिर होकर कह लें, आ, तो वो आ, सच्ची बात यह है कि वो एक आ, मैं समझता हूँ यक तरफ़ा मोहब्बत थी, कोई यानी उसमें वो ज़्यादा नहीं थी, जज्बाती नहीं, बस एक तरफ आग थी तो दूसरी तरफ बर्फ़ थी।
जी जी, दोनों तरफ से आग लगने की नौबत नहीं आई। <laughs>
लेकिन वो मुझे दुख हुआ कि वो ख़ातून जो थी वो किसी और
तरफ निकल चली गई।
शोबे में पढ़ती थी, लेकिन वो जब हमारे फाइनल इम्तहान हुए तो उसके बाद वो उसकी नागहानी डेथ हो गई। ये बहुत बड़ा एक सदमा था। तो एक्चुअली मैंने उससे मुतासर होकर वो नज़म लिखी, पैरोडी थी जो अख्तर शीरानी की नज़म की। तो वो नज़म मेरी यूनिवर्सिटी में बहुत पॉप, उस नज़म का उन्वान था यही कॉलेज है वो हमदम जहाँ सुल्ताना पढ़ती थी।
ये पेशावर का ज़माना।
पेशावर का ज़माना था।
अच्छे।
और ये जो आप कह लें कि ये फिलबदी मैंने एक दिन बैठ के लिखी और बड़ी पॉपुलर हुई जब यूनिवर्सिटी में सुनाया मैंने इस नज़म को। तो ये एक हादसा कह लें या वाक़या कह लें, लेकिन ये है कि ऐसे छोटे मोटे वाक़यात ज़िंदगी में आए, लेकिन मैं कभी सीरियस नहीं हुआ उन चीज़ों के बारे में। जो आप कह रहे हैं ना, मेरी शादी भी अरेंज मैरिज थी, यानी मैंने वालिदैन की पसंद जो थी उसके आगे सर झुकाया।
जी आ, आप पे जो एक चाप है या जो आम तासुर है आपके बारे में, आप सिर्फ तंज़ मज़ाह ही लिखते हैं और कहते हैं। तेईस तसानीफ़ हैं, हम जानते हैं कि उसमें संजीदा नौइयत की बहुत सारी चीज़ें हैं। आपने हमारे देखने वालों का अगर आप बता सकते हैं कि तंज़ मज़ाह से हट के आपकी कौन कौन सी तसानीफ़ ऐसी हैं जिसको हम संजीदा शायरी या नसर में शुमार कर सकते हैं?
देखिए जी, एक तो मेरी नसरी किताबें जो हैं वो सारी संजीदा मौज़ूआत पे हैं, जैसे कि ये सुनामी की कहानी ये मैंने लिखी और इस पे मुझे अवार्ड भी मिला नेशनल बुक काउंसिल की तरफ से। तो ये सुनामी की स्टोरी थी उसमें, अब मौसमी सुनामी जो है, तो वो सियासी सुनामी नहीं उसका, लेकिन यह है कि बहरहाल वो सियासी बातें भी आ जाती हैं।
ये मौसमी जी जी। <laughs> जी, इसलिए मैंने
तो दूसरा ये है कि मेरी और किताबें जो हैं अब फौरी तौर पे तो मुझे नाम भी नहीं याद आ रहे, उनमें संजीदगी है।
जी जी।
मसलन मौसमियात की मैंने उर्दू में किताब लिखी, इंट्रोडक्टरी मौजू पे, उर्दू में इससे पहले साइंस मौसमियात के बारे में किताब कोई नहीं थी।
नहीं, हम आप जानते हैं कि आप के कालों में, में का जो आप कालम निगार भी है, उसके आपकी तहरीरों में जो काट मौजूद होती है वो अपनी जगह पे बच्चों की शायरी आपने की है, संजीदा नौइयत की शायरी की है। ख़ुसूसी तौर पे मैं आपसे जानना चाहूँगा, अकादमी अदबियात ने जो आपकी एक तसनीफ़ शाया की थी मज़ाहिया शायर, उर्दू मज़ाहिया, वो उस हवाले से वो एक पूरा एक पूरी इंसाइक्लोपीडिया है, उसके हवाले से बताइएगा।
जी जी, उर्दू मज़ाहिया शायरी, बिल्कुल बिल्कुल,
उसमें आपने मज़ाहिया शायरी को बर्रे सग़ीर की मज़ाहिया शायरी
बर्रे सग़ीर की, लेकिन उसमें कुछ वो जो शोरा हैं दो तीन यूके वगैरह में उस वक्त ज़माने में थे, उनका भी मैंने अहवाल शामिल किया है।
हम्म। जी, मैं इस हवाले से ही बात करना चाहूँगा। बर्रे सग़ीर की अगर हम बात करें तो तंज़ मज़ाह या मज़ाहिया शायरी का आगाज़ या बाकायदा आगाज़ हम किस दौर में उसको तस्लीम करते हैं? दूसरा ये है कि आपकी नज़र में पहला बाकायदा मज़ाह निगार बर सग़ीर में कौन थे? शायरी की
जी, शायरी के हवाले से हम जिस शख्सियत को पहला मज़ाह निगार या मज़ाह गो शायर समझते हैं वो जाफ़र ज़टली हैं, जो सत्रहवीं सदी के आखिर में उनकी पैदाइश हुई और वो बहुत ही ज़बर हाँ ज़ाहिर है उस बर सग़ीर में और आगरा में शायद वो थे।
मुत्तहिदा हिंदुस्तान में थे। जी।
तो वो बड़े आला उन्होंने, क्योंकि उस ज़माने में फ़ारसी
ये वही साहब है फलक फ़र्रुख सेर के ज़माने के जो जिसको मसलूब भी किया गया था,
फ़र्रुख सियर ये मुगलिया जी मुगलिया सल्तनत उस वक़्त रूबा तनज़ल थी और छोटी छोटी थी, तो उनमें फ़र्रुख सियर ये इनके सबसे अहम बादशाह थे।
ख़ात्मा हो, लेकिन छोटी छोटी रियासतें कायम थी जिनको मौत के घाट उतारा गया था शायर
हाँ तो उनके दौर में ये जाफ़र ज़टली थे और बड़ी बेबाक शायरी वो लिखते थे और बड़ी गहरी बातें करते थे फ़ारसी में और साथ उर्दू भी उसमें शामिल होती थी।
फ़ारसी में शेर कहते थे। अच्छा।
तो इसलिए हम उन्हें पहला शायर मानते हैं। वो बल्कि अपने एक क्रिटिसिज्म वाले शेर पे उनकी तलबी हो गई दरबार में और बादशाह सलामत ने वो माइंड कर लिया। वो शेर कुछ यूँ था कि सिक्का ज़द बर गंदमो मोठो मटर, वो कोई टैक्स लगा दिया था उसने खाने पीने की अशिया पर, तो इन्होंने लिख कर, होता ये था कि ये शेर लिखते थे और बंदे इकट्ठे कर लेते थे क्योंकि उस ज़माने में यही था, और वहाँ पढ़ दिया, वो शेर फिर ट्रैवल करता था।
जी जी।
तो सिक्का ज़द बर गंदमो मोठो मटर, पादशाह तस्मा कश फ़र्रुख सियर।
वाह।
तो फ़र्रुख सियर ने उनको फांसी की सज़ा दे दी और यूँ बेचारे पहले शहीद ज़राफ़त हुए।
अच्छा, हमारे देखने वालों के लिए बहुत उनके इल्म में यकीनन इजाफ़ा हुआ होगा। ज़राफ़त के लिए जान की कुर्बानी भी देनी पड़ती है, कोई आसान काम नहीं है।
जी, बात यह है जी कि ज़राफ़त एक मुरक्का है ज़हानत और फ़ितानत का।
वाह।
ज़राफ़त एक मुरक्का है ज़हानत और फ़ितानत का, जुगत बाजी लतीफ़ा गोई फक्कड़पन नहीं होता।
वाह।
मज़ाहो तंज़ की बारीकियों से जो नहीं वाकिफ़, वो एक जोकर तो हो सकता है, अहले फ़न नहीं होता।
वाह वाह वाह, बिल्कुल आपने तो जिस तरह कहते समंदर को कूज़े में बंद कर दिया और आपने पूरी तशरीह भी कर दी कि तंज़ मज़ाक कहते किसको हैं।
जी मैंने क्या है और ये किस तरह असर अंदाज होता है।
मज़ीद आपसे जानना चाहेंगे, आम हालात में हम तंज़ व मज़ाक को एक ही सनफ़ शुमार करते हैं। हमारे देखने वालों को आप बता सकते हैं कि कोई बुनियादी फ़र्क है इन दोनों
बुनियादी फ़र्क तो है, जैसे जो खालिस मज़ाह है उसका उस शेर में कोई किसी पे कोई यानी किसी बुराई वगैरह पे नहीं वो तंज़ होता या सटायर होती, तो वो लेकिन एक अच्छे शेर के लिए, जैसे अब मैं आपको बताता हूँ कि ज़मीर जाफ़री का शेर है कि उसने की पहले पहल पैमाइश सहराए नज्द, उसने की पहले पहल सहर पैमाइश सहराए नज्द, कैस है दरअसल एक मशहूर पटवारी का नाम।
हम्म। वाह वाह वाह, तो पटवारी की कहानी बरसग़ीर में बहुत पुरानी है।
तो ये आगे और पुरानी है और ये प्योर मज़ाक का शेर है, है जी।
जी
लेकिन जब आप सटायर करें तो एक्चुअली तंज़ मज़ाह अक्सर इकट्ठे आता है, क्योंकि अगर किसी मौजू पर, किसी बुराई पर, किसी अच्छी बात पर भी आप सटायर कर सकते हैं, तो वो फिर एक किस्म का जो वो सटायर करने वाला, तंज़ मज़ाह लिखने वाला, वो शख्स एक मसीहा का काम करता है।
जी।
तो मैं आपको यानी एक सटेरिकल शेर सुना दूँ कि ज़रूरत कुछ नहीं आहो बका की,
जी जी ज़रूर ज़रूर। ज़रूरत कुछ नहीं आहो बका की,
ज़रूरत कुछ नहीं आहो बका की, कोई तदबीर कर ले मुक मका की।
<laughs> वाह वाह वाह।
तो।
नाज़रीन, हमारी जो Sarfraz Shahid साहब के साथ ये गुफ्तगू जारी रहेगी और उनके साथ जो शगुफ्ता अंदाज़ में मालूमात से भरपूर एक उनके साथ हमारी नशिस्त जारी है, इसका सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा। प्रोग्राम में एक वक्फ़े का वक्त हुआ चाहते हैं, वक्फ़े के बाद दोबारा मिलते हैं।